हालो फ्रेंड्स आज मैं आपको हाउ टो में कॉइंट फास्ट के पार्ट टू के बारे में बताने वाली हूँ कि कैसे हम ज्यादा से ज्यादा और जल्दी कॉइंट प्राप्ट कर सकते हैं तो मैंने इसके उपर एक पहले भी वीडियो बनाई है वह आपने जरूर देखी होगी और अगर आपने अभी तक उसे नहीं देखिए तो प्लीज उसे जरूर देखिएगा तो आज मैं जो वीडियो बना रही हूं उसमें जो जो मौस्ट प्रॉफिटेबल ट्री जो होती है उसकी जानकारी दूंगी ताकि उससे हम कैसे जो है वह प्रॉफिट लेकर के और कोईं ज्यादा से ज्यादा बना सके तो उसके लिए सबसे पहले आप फटा फट एक कॉपी और एक पैन लेकर के बैठ जाईए क्योंकि मै आपको ट्री कौन से ट्री से कितना प्रॉफिट नेट हमें प्रॉफिट मिलेगा उसके बारे में बताने वाली हूं तो वह आप अगर नोट करते रहेंगे तो आपको अंदाज रहेगा कि मैं कौन सा ट्री लगा रहा हूं किस ट्री से हमें कितना प्रॉफिट मिलेगा और उस calculation के बाद ही आप ये निकाल सकेंगे कि मैंने अगर 10 ट्री लगा हैं या 50 ट्री लगा हैं तो मुझे लगब नेट प्रॉफिट कितना हो रहा है तो फटा फटा आप एक कॉपी और पैल लेकर बैट जाएए आज की वीडियो के लिए और साथ ही उससे पहले मैं आपको एक बैसिक जानकारी देती हूं ट्री के बारे में कि जब भी हम कोई ट्री ग्रो करते हैं तो आपने देखा होगा कि जैसे हमने उसको खरीदा खरीदने जब उस ट्री पर से फ्रूट्स को हटाते हैं तो चार फ्रूट्स आते हैं तीन बार से ज़्यादा हम ट्री से फ्रूट्स नहीं ले सकते हैं उसके बाद फिर वह सूख जाता है और जब सूख जाता है तो हम उस पर हेल्प लगानी होती है हमें और हेल्प लगाने से फिर यह उसलोय सहाना सर्दाट हम एक पेड्द नातों कि पैड़ना देंक दो आकलता है कि सबांड़ाय को दो नेकाल है आपको पता होगा कि यह एपल रहे है और इससे आप पी देखिए इसके एपल के 10 जाते हैं 396 में आपको बताया कि एक ट्री से 13 फ्रूट्स जो है तेरा फ्रूट्स जो हो निकलते हैं तो 396 और उसके बाद फिर तीन फ्रूट्स और 396 प्लस 118 कुल मिला करके हो गया 514 रूपे 514 रूपे अगर आप इस फ्रूट को बेज़ते हैं तो 514 रूपे आपको मिलेंगे उसमें से अगर हम क्योंकि प्रॉफिट निकालना है हमें इसलिए हम इस ट्री की जो खरीक जो थी 160 रूपे वो माइनस कर देंगे और इस पेड को काटने के लिए हमें एक 100 की ज़रूद पड़ती है जो की 54 रूपे की आती है उसको भी माइनस करेंगे तो 514 माइनस 160 माइनस 54 तो टोटल मिला करके आपकी इस ट्री के उपर नेट प्रॉफिट हुआ 300 रूपे सेकंड ट्री जो है वो आता है चेरी ट्री ये देखी चेरी ट्री यह जो की 410 रूपे में आता है और लगबग 22 लेवल ये 22 वे लेवल पर हमारा खुल जाता है अब मैं आपको चेरी के बारे में बताती हूँ ये देखी चेरी जो है वो 684 का 10 मिलता है अगर हम इसके 3 और क 25010 – 55 अगर माइनस करते हैं तो टोटल मिलाकर के नेट प्रॉफिट जो इस ट्री से होता है वो 425 रूपए का होता है अगर हम थड़ ट्री की बात करें तो कोको आप देख रहे हैं कोको 550 रूपए काता है ये लेवल 36 के उपर खुलाता है जब हम कोको को सेल करते हैं तो इसके 10 फूट्स जो हैं वो 864 रुपे में बिखते हैं और अगर हम इसकी 3 फूट की बात करें तो देखी 259 में बिखते हैं टोटल मिला करके इसका अमाउंट हो जाता है 1123 रुपे और उसमें से अगर हम इसकी कोको ट्री की वेल्यू निकाल दें 550 माइनस 54 तो कुल मिला करके होती है 519 रुपे अब अगला हम ट्री देखते हैं अगला ट्री है ओलिव ट्री आपको दिख रहा होगा ओलिव ट्री 620 रुपे का ओलिव ट्री आता है और ये ओलिव ट्री जो है वो करीबन 57 लेवल के उपर खुलता है अगर ओलिव को हम सेल करते हैं तो देखिए 828 रुपे में एक ओलिव सेल होता है और इसके तीन जो है ओलिव वो 248 रुपे के होते हैं कुल मिला करके अगर हम देखें तो 1076 रुपे का होता है और उसमें से हम 620 और 54 को माइनस कर दें तो 402 रुपे नेट इस्ट्री की नेट प्रॉफिट जो हुआ हुआ हमार से निकलता है नेट्स्ट्री आता है लेमन ट्री लेमन ट्री 670 रुपे का होता है और यह लगबग 66 लेवल पे उपन होता है अगर हम लेमन की बात करें तो देखें लेमन जब हम इसको सैल करते हैं तो 936 रुपे का लेमन देखता है 10 लेमन जो है 936 रुपे में बिखते है और 3 अगर हम लेमन ओर इसमे एड करें तो 280 रुपे के होते हैं कुल मिला करके इसके प्राुट होता है 1216 रुपे का और जब मांश करके ट्री वेल्यू और यह माइनस करके हम देखते हैं तो चार्ज 492 का नेट प्राफिट इसके उपर होता है नेक्स ट्री आता है हमारे औरेंज ट्री मैं आपको बताती भी जारी हूं ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन नहीं हो यह औरेंज ट्री जो कि 720 रुपे का आता है 71 लेवल पर खुलता है और जब हम इसके औरेंज को सैल करते हैं यह देखिए औरेंज मेरे पास हैं तो 972 में हमें 10 मिलते हैं और 3 जो हैं उसकी वेल्यू होती है 291 कुल मिला करके होते है 1263 और उसमें से हम इस ट्री की वेल्यू और 100 की वेल्यू अगर माइनस करते हैं तो लगबग 489 की नेट प्राफिट इस ट्री से हमें मिलता है नेक्स अगर हम ट्री की बात करें तो नेक्स ट्री है पीच ट्री पीच ट्री आप देख रहे हैं 750 रुपे का है ये 76 लेवल के उपर खुलता है और पीच ट्री के अगर हम बैल्यू निकालें ये देखिए पीच पीच ट्री के फ्रूट जो है वो 108 के अंदर बिखता है तीन फ्रूट जो है वो 302 रुपे में बिखते हैं कुल मिला करके हुए 1310 रुपे और उसमें से हम अगर इन दोनों चीजों को माइनस कर दे ट्री की वैल्यू और 100 की वैल्यू तो नेट प्रॉफिट अगर हम देखे तो होता है 506 रुपे का और लास्ट जो मेरे लेवल के उ इसको अगर हम सेल करते हैं बनाना को तो देखे बनाना जो है वह हजार 45 रुपए में बिखता है 313 रुपे में इसके 3फू और मिलते हैं और अगर हम लास्ट में मिला करके देखें नेट प्रॉफिट तो इसका पांसो ती रुप तीन रुपे का आता है तो इस तरीके से अ तो आपके लिए सबसे बैस्ट ऑप्शन होगा कि आप कोको ट्री को मैक्जिमम लगाए चुकि सब कुछ करने के बाद भी 519 रुपे का जो नेट प्रॉफिट देता है और सेकंड नमबर पे आता है पीछ ट्री और थर्ड नमबर पे आता है प्रॉफिट देने में बनाना ट् अब मैं आपको सबसे कम प्रॉफिट देने genetically के बारे में भी भी बता देती हूँ तो अробर के बारे में भी जान जान ले तैंग着 जो सबसे कम प्रॉफिट देने वाला ट्री जो है वो ट्री है ऑलिव ट्री जिसकी ज़रूत हमें सबसे ज़्यादा जब हम हाई लेवल पर आते हैं तो सबसे ज़्यादा जिस ट्री की ज़रूत हमें पड़ती है वो है ऑलिव ट्री और वही हमें कम प्राफिट देता है क्योंकि ऑलिव से ही हमें कई त यह बढ़ा देखकर कि उसी हिसाब से ट्रीज लगाएंगे देखिए मैंने भी काफी सारे जो है यह को को के प्लांट लगा दिये और जब मेरे पास कॉइंस बहुत जादा होंगे तो हम सभी कुछ कर सकते हैं फॉर्म के लिए एक दिन और दस घंटे बाद यह रड़ी हो जाएंगे अब अगर हम बात करते हैं बुशेज की तो बुशेज में आप देख सकते हैं कि बुशेज सबसे पहली बुश है रास्पडरी जोकी 220 रुपे की होती है और उसमें से भी यह सेम चीजे यानि की 13 फूट्स हम ले सकते हैं और जब हम उसको हम करके देखते हैं देखे रुपे की आती है एक सो चालिस की तीन और नेट प्रॉफिट इसके ओपर 352 रुपे का होता है वही आप देखिए ब्लैक बेरी ब्लैक बेरी जो होता है वो 828 रुपे का आता है और अगर हम तीन और अगर इसमें एड़ करें तो 1076 रुपे कुल मिला करके हो गए और उसमें से इसको बुषिस को काटने के लिए आपको पता है कि हमें जो कुलाडी की जरूरत पढ़ती है एक्स की जरूरत पढ़ती है तो एक्स की वेल्यू 36 होती है उसको हम माइनस करके अगर हम देखते हैं तो हमें ब्लैक बेरी के उपर 5 810 रुपे का नेट प्रॉफित होता है और तीसरी भुषिश जो है वो कॉफी भुषिशे जिसमें जिसको कि हम 10 कॉफी को जो है वो जयल करते हैं जो nggakcko 648 रुपे का नेट प्रॉफिट जो है वो 365 रुपे का नेट प्रॉफिट इसमें मिलता है रस्बेरी जो है वो 19 लेवल पे खुल जाती है ब्लैक बेरी टॉटिशेक्स लेवल पे खुलती है और कौफी जो है वो 42 पे खुल जाती है तो अगर आप बुशिज में देखें तो सबसे बेस्ट जो है ऑपशन हमारे पास profit के लिए तो वो है blackberry bushes अगर आप blackberry bushes को लगाते हैं तो 510 रुपे में आपको एक bush से जो है वो profit मिलता है तो आप calculate कर सकते हैं कि अगर आप 10 लगाते हैं या 20 लगाते हैं या 50 लगाते हैं तो उसको आप उत्ते से multiply कर लिजिए और आप सोच सकते हैं कि आपको कितना ज्यादा profit इन bushes से और इन ट्री से हो सकता है तो अगर आपका लेवल 40 के आसपा से तो सबसे best option यह होगा कि आप ट्री में कोकोज के ट्री लगाए और बुशेज में जो है ब्लैक बेरी के बुशेज लगाई है आपको हमारी यह वीडियो कैसी लगी अगर आप कि आपको हमारी और आपको और आपको हमारी और आपको कैसी लगाई है आपको हमारी यह वीडियो का कि बापको के बिद्दोट